सभी को नमस्कार। आज की हमारी class H D P second year के स्टूडेंट के लिए पशु पोषण की है और इस क्लास में हम पढ़ेंगे कि Thumb Rule के अनुसार पशु आहार की गणना किस प्रकार की जाती है। तो सबसे पहले है जो Thumb Rule है, उस Thumb Rule के अनुसार जब भी अपन पशु आहार की गणना करते हैं तो उस आहार की गणना आहार में उपस्थित शुष्क पदार्थ या ड्राई मैटर के आधार पर की जाती है। इसमें अपन देखते हैं सबसे पहले कि मान लो अपन कुल पशु आहार है, उस कुल पशु आहार में से अपने को उस आहार का दो बटा तीन भाग मोटा चारा देना है, यानी रफेज देना है, और उस कुल पशु आहार का एक बटा तीन भाग दाना होना चाहिए। यानी कि अगर अपन पशु को कुल चार किलो आहार दे रहे हैं तो उस आहार में से अपना राशन है जो दो बटा तीन भाग है वो तो मोटा चारा होना चाहिए और एक बटा तीन भाग है जो दाना मिश्रण होना चाहिए। इसके अलावा जो मोटा चारा होता है उस मोटे चारे में से भी उस चारे का यानी कुल आहार का दो बटा तीन भाग मोटा चारा था, उस दो बटा तीन भाग का भी दो बटा तीन भाग है जो सूखा चारा होना चाहिए और एक बटा तीन भाग हरा चारा होना चाहिए। यानी पशु को तीन किलो आहार दे रहे हैं, उस तीन किलो में से दो किलो तो चारा होना चाहिए, वो चाहे सूखा हो चाहे गीला हो, और उसके अलावा उसमें एक किलो दाना होना चाहिए, ये होता है। दूसरी चीज़, अगर वो चारा है उसमें अपन हरा चारा दे रहे हैं तो उस दो किलो में से उस दो किलो का एक बटा तीन भाग हरा चारा होना चाहिए और दो बटा तीन भाग सूखा चारा होना चाहिए। हरा चारा ग्रीन रफेज के नाम से जाना जाता है और सूखा चारा ड्राई रफेज के नाम से जाना जाता है। और ये आहार है जो पशु को उसके शारीरिक भार के अकॉर्डिंग दिया जाता है। यदि अपन पशु को हरा फलीदार चारा दे रहे हैं तो वो फलीदार हरा चारा पशु के आहार का एक बटा चार भाग होगा तथा सूखा चारा तीन बटा चार भाग होगा। यानी मान लो अपन एक किलो पशु को एक किलो चारा देना है, वो चाहे सूखा चाहे गीला, दोनों मिला के बता रहा हूँ मैं, सूखा और गीला कुल मिला के एक किलो चारा देना है। और उस एक किलो में अगर अपने पास फलीदार हरा चारा है तो उस पशु को ढाई सौ ग्राम अपने को फलीदार हरा चारा देना है और साढ़े सात सौ ग्राम उसको सूखा चारा देना है। उस सूखे चारे में अपन क्या क्या दे सकते हैं और फलीदार हरे चारे में क्या क्या दे सकते हैं, जो मैंने इसी सब्जेक्ट की पिछली क्लास में आपको बताया था। अब अपन शरीर भार के अनुसार Thumb Rule की बात करते हैं। तो मान लो अपने पास एक सौ किलो की गाय है तो उस गाय को प्रतिदिन अपने को दो से ढाई किलो शुष्क पदार्थ की आवश्यकता होती है। एक सौ किलो की गाय को प्रतिदिन दो से ढाई किलो शुष्क पदार्थ की आवश्यकता होती है। उस शुष्क पदार्थ में आपके सूखा चारा, गीला चारा और दाना तीनों का मिश्रण होता है। इसी प्रकार मान लो अपने पास एक सौ किलो की भैंस है तो उस भैंस को प्रतिदिन ढाई से तीन किलो शुष्क पदार्थ की आवश्यकता होती है। तो ये है जो आपको शुष्क पदार्थ की आवश्यकता मैंने बताई है, वो पशु के शरीर भार के अनुसार बताई है। इसी प्रकार एक एग्जांपल देख लेते हैं अपन। मान लो एक गाय है और उस गाय का वजन 400 किलो है तो उस गाय को प्रतिदिन Thumb Rule के अनुसार 10 किलो ड्राई मैटर की आवश्यकता होती है। यानी 100 किलो पे ढाई किलो अपन ड्राई मैटर दे रहे हैं तो 400 किलो उसका शरीर भार है तो उसे प्रतिदिन 10 किलो ड्राई मैटर की आवश्यकता होगी। तो उसकी गणना अपन Thumb Rule के अनुसार किस प्रकार करेंगे? तो इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि अपना Thumb Rule था कि कुल ड्राई मैटर कितना चाहिए अपने को, 10 किलो। उस 10 किलो में से अपने पास उस 10 किलो ड्राई मैटर का दो बटा तीन भाग रफेज होना चाहिए। वो रफेज सूखा और गीला दोनों प्रकार का है। और उस 10 किलो का एक बटा तीन भाग दाना मिश्रण अपने ड्राई मैटर में होना चाहिए। तो अपन दो बटा तीन भाग की बात करें तो 10 किलो ड्राई मैटर का दो बटा तीन भाग रफेज कितना होगा, 10 मल्टीप्लाई टू अपॉन थ्री बराबर सिक्स पॉइंट सेवन के जी। यानी एक 400 किलो की गाय है तो उस 400 किलो की गाय को पर डे 10 किलो ड्राई मैटर की आवश्यकता होती है।
और उस दस किलो ड्राई मैटर में अपने पास छः किलो सात सौ ग्राम चारा होना चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं, एक बटा तीन भाग दाना होना चाहिए तो दस इंटू वन अपॉन थ्री बराबर तीन किलो तीन सौ ग्राम दाना होना चाहिए। यानी कुल शुष्क पदार्थ कितना चाहिए? दस किलो। तो उस दस किलो में से अपने पास छः किलो सात सौ ग्राम चारा होना चाहिए और तीन किलो तीन सौ ग्राम दाना मिश्रण होना चाहिए। इससे अपने को कुल शुष्क पदार्थ है वो चाहिए दस के जी। तो दस के जी में से अपने को रफेज से कितना मिलेगा? छः किलो सात सौ ग्राम ड्राई मैटर मिलेगा और दाने से तीन किलो तीन सौ ग्राम ड्राई मैटर मिलेगा। अब इसमें छः पॉइंट सात किलो ड्राई मैटर अपन चारे से किस प्रकार प्राप्त करेंगे, उस बात की भी गणना करनी पड़ेगी। तो इसके लिए अपन देखते हैं, ये ड्राई मैटर यदि हरा चारा अपना फलीदार हो तो अपन किस प्रकार गणना करेंगे। Dry matter as green roughage, यानी हरे चारे से अपने को कितना ड्राई मैटर प्राप्त होगा। मैंने पहले ही बताया था कि अपने पास हरा चारा फलीदार है तो वो कुल रफेज का एक बटा चार भाग होगा। तो कुल रफेज अपना कितना है? छः पॉइंट सात किलो। उसमें से मल्टीप्लाई करेंगे अपन वन अपॉइंट फोर से, तो एक किलो सात सौ ग्राम अपने को फलीदार हरा चारा पशु को खिलाना है। दूसरी बात करें कि dry matter as dry roughage, यानी सूखे चारे से कितना ड्राई मैटर मिलेगा अपने को, कुल ड्राई मैटर कितना चाहिए चारे से? छः पॉइंट सात किलो, यानी छः किलो सात सौ ग्राम ड्राई मैटर चाहिए। उसमें से अपने को एक पॉइंट सात किलो ड्राई मैटर है जो फलीदार हरे चारे से मिल रहा है, तो इसमें हो जाएगा आपके सूखे चारे से हो जाएगा six point seven multiply three upon four बराबर पाँच किलो सूखा चारा मिलेगा। अपने को कुल कितना चाहिए? छः किलो सात सौ ग्राम। इसको अपन काउंट करेंगे तो ये आपका छः किलो सात सौ ग्राम ही आएगा। दूसरा आपके यदि अपना हरा चारा अफलीदार है तो उस अफलीदार हरे चारे से अपने को कितना ड्राई मैटर मिलेगा। अगर अपना हरा चारा अफलीदार है तो वो कुल रफेज का एक बटा तीन भाग होना चाहिए।
तो छः पॉइंट सात, छः किलो सात सौ ग्राम कुल ड्राई मैटर चाहिए, उसको मल्टीप्लाई करेंगे अपन वन अपॉन थ्री से तो दो पॉइंट दो के जी आएगा। तो अपने को बिना फलीदार या अफलीदार हरा चारा कितना चाहिए? दो किलो दो सौ ग्राम। दूसरा आपके dry matter as dry roughage, यानी सूखे चारे से कितना ड्राई मैटर मिलेगा। तो कुल ड्राई मैटर चाहिए छः किलो सात सौ ग्राम, उसको मल्टीप्लाई करेंगे टू पॉइंट थ्री से तो चार पॉइंट पाँच किलो अपने को सूखा चारा चाहिए। अगर अपन पशु को चार पॉइंट पाँच किलो या चार किलो पाँच सौ ग्राम सूखा चारा खिला रहे हैं और दो किलो दो सौ ग्राम अफलीदार हरा चारा खिला रहे हैं तो अपने को छः पॉइंट सात किलो ड्राई मैटर प्राप्त होगा और इतना ही अपने को चाहिए। और इसके अलावा दाना तो बता ही दिया मैंने। तो इनको अपन जब काउंट करेंगे तो कुल पशु आहार की आवश्यकता है जो दस के जी ड्राई मैटर है और ये दस के जी आपके हो रहा है। तो इस प्रकार Thumb Rule के अनुसार पशु आहार की गणना की जाती है। आज के लिए इतना ही बहुत है। आगे का जो भी है नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।